तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, जो लेन था वो अपने साथ वाइट क्लाउड को भी दूसरे डायमेंशन में ले जाता है, वो भी ज़बरदस्ती। तो अब आगे तो एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है वो लोग सक्सेसफुली उस दूसरे डायमेंशन के अंदर एंटर कर चुके रहते हैं और आसपास की जगह को देखकर जो वाइट क्लाउड रहता है वो तो बेहद एक्साइटेड हो जाता है और कह रहा होता है अरे क्या ये मैजिक वर्ल्ड है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनी होती है और यहाँ पर लोग बाग भी होते हैं। लेकिन ये सब देखकर हैरान हो जाता है और कह रहा होता है जो मैंने सोचा था ये तो बिल्कुल ही उससे डिफरेंट है। सोहेल बोलती है आगे तुमने क्या इमेजिन करा था? लिन कहता है लेकिन आगे तुम हमसे ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इतने बड़े एरिया में हम उस प्रीस्ट को ढूंढ लेंगे जिसको हम जानते भी नहीं कि वो दिखती कैसी है। सोहेल बोलती है चिंता मत करो, उसको ढूंढना आसान है बिकॉज क्योंकि वो वो रही। दिखाया जाता है एक बड़ा सा होलोग्राम बना हुआ रहता है उसी लड़की का और वो एक एक्ट्रेस है। दिखाया जाता है उसको देखकर लिन एकदम हैरान हो जाता है और चिल्लाते हुए कह रहा होता है क्या एक एक्ट्रेस, ये तो ऑलरेडी इतनी ज़्यादा फेमस है तो ये आखिर मेरी प्रीस्ट क्यों ही बनेगी। सोहेल बोलती है तुम्हें फोकस करते रहना होगा और अभी बाकी के प्रीस्ट तो इससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट होंगे। और यहाँ पर वाइट क्लाउड को भी काफ़ी मज़ा आने लगा होता है। वो कहता है ओल्डर ब्रदर ओल्डर ब्रदर ये तो देखने में बहुत ज़्यादा फंटास्टिक लग रहा है, चलो चलते ना। और सोहेल कहती है वो लोग इस लड़के जितने बिल्कुल भी सिंपल नहीं होने वाले। यह सुनते से वो गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है क्या तुम मेरी बुराई कर रही हो वो भी सामने, तुम्हें क्या लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा सिंपल हूँ जस्ट बिकॉज क्योंकि मैंने तुम लोगों को इसलिए छोड़ दिया। चलो आज सब कुछ यहाँ पर क्लियर कर ही लेते हैं कि तभी सोहेल उसमें जोर का रख के मारती है और वो वहीं ज़मीन पर गिर जाता है। यू कहता है मैंने तुम्हें ऑलरेडी बताया था ना सोहेल मुझसे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। और वाइट क्लाउड कहता है I am sorry. Sohail कहती है ज़्यादा मत सोचो, चिंता मत करो, बस उससे जाकर मिलो। प्रोफेसी के हिसाब से एडले शेलोन हर फ्राइडे के दिन मैजिक स्कूल जाती है। लिन कहता है वो तो सत्ताईस साल की है और अभी भी स्कूल जाती है, क्या ये इस दुनिया में आम बात है? सोहेल बोलती है नहीं, एडले एक स्पेशल केस है और बाकी सब कुछ तुम्हें खुद ही फिगर आउट करना होगा, फिलहाल के लिए मेरे साथ चलो, अपन को कहीं जाना है। और फिर नेक्स्ट दिन में दिखाया जाता है ये लोग आ जाते हैं मैजिक अकेडमी के सामने और जो यू है वो यहाँ पर आ जाता है और कह रहा होता है हेलो मेरा नाम यू डमकोन है और मैं आज इसे यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ। शायद उसने एडमिशन भी ले लिया है यहाँ पर, पर वो मन ही मन में सोच रहा होता है डैम इट, इस एज में स्कूल क्या ऐसा हो सकता है कि सोहेल ने इसके सारी पहले ही तैयारी कर ली थी जब उसने कहा था कि वो अकेले पार्ट टाइम जॉब के लिए जा रही है। दिखाया जाता है जिनको देखकर यहाँ पर कुछ लोग बातें करना शुरू कर देते हैं, है क्या ये वो ये जो कि डीन के रिकमेंडेशन से आया है? और कोई कह रहा होता है मैंने तो ये तक भी सुना है कि वैल्यूएशन के दौरान इसका माना ओ आया था और वो हंसना शुरू कर देती है। साइड वाली लड़की कहती है चुप हो जा, वो सुन लेगा तुझे। उनकी बातें सुनने के बाद लिन सोच रहा होता है तो ये जगह भी बिल्कुल भी डिफरेंट नहीं है, ये भी बिल्कुल ऑफ है, यहाँ पर भी लोगों को स्किल के बेस पर डिवाइड किया जाता है। तभी यहाँ पर टीचर ताली बजाते हुए कहता है सभी लोग शांत हो जाओ, यहाँ पर बहुत सारी खाली सीटें हैं, इसलिए डमकुन तुम जहाँ पर चाहे वहाँ पर बैठ सकते हो और सभी लोग तैयार हो जाओ। उसके बाद सुन के डमकुन कह रहा होता है ठीक है सर, और साथ ही आगे की तरफ चलते हुए जा रहा होता है। कह रहा होता है मेरे दिमाग में पहले से ही एक सीट है, अगर मेरे को उसके करीब आना है तो ये नेचुरल है कि मेरे को एडले की साइड वाली सीट पर बैठना चाहिए।
और फिर वो एडले के पास पहुंच जाता है और कह रहा होता है क्या मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ। एडले बोलती है तुम्हें जो करना है करो। तो लिन भी उसके साइड वाले सीट पर बैठ जाता है और कह रहा होता है तुम्हारा शुक्रिया। और लिन यहाँ पर उसके साथ बात करने की कोशिश करता है, कह रहा होता है कि तुम जानती हो कि मैजिक प्रैक्टिस रूम कहाँ पर है और मेरी नेक्स्ट और मेरी नेक्स्ट क्लास वहीं पर लगने वाली है, लेकिन ये मेरा फर्स्ट टाइम है तो। और साथ ही वो सोच रहा होता है पहले मेरे को छोटी छोटी बातें करके कन्वर्जेशन को ओपन करना होगा और इसके लिए मेरे पार्ट टाइम का शुक्रिया, अब मैं इन सारी चीज़ों में थोड़ा अच्छा हो चुका हूँ। और साथ ही वो उससे बातें मारते हुए कह रहा होता है वैसे ये क्लासरूम के तहत बड़ा है ना, और तुम पर दिखाया जाता है। उसके बाद सुनने के बाद जो एडले है वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है और गुस्से के साथ खड़ी हो जाती है और उससे कहती है इस तरह से एक्ट मत करो जैसे कि तुम मुझसे क्लोज हो। तुमने सोचा होगा कि अगर तुम एक ही स्कूल में पढ़ते हो तो तुम किसी सेलिब्रिटी के साथ दोस्ती कर सकते हो, अगर हाँ तो अभी क्या अभी यहाँ से दफ़ा हो जाओ, गेट लॉस्ट। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुसीबत भरा है जो अपनी स्टडी को सीरियसली लेती है। यू कहता है सॉरी सॉरी और साथ ही वो मनी मन कह रहा होता है धत्तेरे के मैं तो अपने पहले इंटरेक्शन में ही फेल हो गया। और फिर यहाँ पर स्कूल की घंटी बज जाती है। यू चलते हुए जा रहा होता है और कह रहा होता है मैं मुसीबत में हूँ, मेरे को अपनी मैजिक प्रैक्टिस क्लास में जाना है, लेकिन आखिर ये एरिया है कहाँ पर। लेन चलते हुए जा रहा होता है और यहाँ पर कोई साइड में एडले से बात कर रहा होता है। एडले सेओल तुम्हें याद है ना तुमने प्रॉमिस करा था अगर तुम इस साल ग्रेजुएट नहीं हो पाई तो तुम स्कूल को छोड़ दोगी और एक्टिंग के ऊपर फोकस करोगी। एडले कहती है हाँ हाँ मैं जानती हूँ। और वो बंदा कहता है अगर तुमको कभी ये चीज़ रियलाइज़ होगी, ये चीज़ तुम भी अच्छे से जानती हो ना, भले तुम कितनी भी ज़िद्दी बन जाओ तब भी तुम्हारा माना का सिंड्रोम बेहतर नहीं हो जाएगा इससे। और जो लिन है वो भी वहीं आसपास से कहीं से गुजर रहा होता है और फिर थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। इनकी क्या कहते हैं निशाना मारने की क्लास चल रही होती है अपने माना से फायर पावर को जनरेट करते हुए। टीचर बता रहा होता है सभी लोग अपने माना के फ्लो को महसूस करो और एक फायर को इमेजिन करो और फिर साथ ही वो उनको टारगेट पे निशाना मारना सिखाता है कि इस तरह से फायर बॉल बना के तुम ये कर सकते हो। ये देखने के बाद ये काफ़ी हैरान हो जाता है और कह रहा होता है वो ये तो काफ़ी कूल लग रहा है, चलो फिर मैं भी ट्राई करके देखता हूँ फायर बॉल। और ऐसा कहते हुए अपने हाथ को सामने की तरफ करता है लेकिन कुछ भी नहीं आता। और फिर वो डिफरेंट डिफरेंट पोजेस मारते हुए कहने लगता है फायर बॉल फायर बॉल और स्पाइडरमैन की तरह शू शू भी करता है लेकिन कुछ नहीं होता। यूँ कहता है लगता है कि ये काम नहीं कर रहा और फिर वो और भी डिफरेंट पोजेस ट्राई करता है और सोच रहा होता है मैंने माना कि जगह अपनी गोडली पावर का यूज़ करने की कोशिश की, ये सोच कर कि ये काम करेगा, लेकिन लगता है कि मैजिक सिर्फ माना के साथ ही वर्क करता है। दिखाया जाता है उसको इस तरह से देख बाकी सारे लोग उसका मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं, हंस रहे होते हैं और कह रहे होते हैं आगे तुम ये क्या कर रहे हो। यू कहता है क्या तुम लोग देख नहीं पा रहे मैं मैजिक की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। ये सुनते ही उस बंदे की हंसी छूट जाती है और वो कह रहा होता है क्या तुम पहले सर्कस में काम क्या करते थे और उसका मजाक उड़ाते हुए वो हंसना शुरू कर देता है। एडले सब कुछ देख रही होती है। वो बंदा यू के पास पहुंच जाता है और कह रहा होता है जरा फिर से वाला पोज ट्राई करो ना, काफ़ी फनी लग रहा था। यू कह रहा होता है मेरे को डिस्टर्ब करना बंद करो, अपने काम से काम रखो। तभी एडले यू को आवाज़ देती है और कह रही होती है मेरे को तुमसे कुछ बात करनी है, क्लासेस के बाद पीछे मिलना। और फिर इसके बाद हमें डायरेक्टली क्लासेस के बाद का सीन दिखाया जाता है। जो एडले है वो यू से बोल रही होती है तुम्हारे पास माना नहीं है और तुमको इस तरह से प्रैक्टिस करते हुए देखना उन सबके लिए बस एक तमाशे की तरह है, तो तुम जादू से गिव अप क्यों नहीं कर देते। उसकी बात सुनने के बाद यू कहता है क्या तुमको नहीं लगता है कि ये थोड़ा पथेटिक है, अपने बारे में शिकायत है दूसरों पर डालना। ये सुनते ही एडले थोड़ी हैरान हो जाती है और मुंह फेरते हुए कहती है आखिर तुम किस बारे में बात कर रहे हो? यू कहता है क्या तुम्हें माना स्कैरसिटी सिंड्रोम नहीं है? ये एक बहुत ज़्यादा रेयर कंडीशन है जहाँ पर इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारी बॉडी के अंदर कितना ही ज़्यादा मना क्यों ना हो, पर तुम माना का यूज़ नहीं कर सकते। एडले बोलती है आखिर तुम्हें कैसे पता चला? और फिर साथ ही हमें बताया जाता है माना स्कैरसिटी सिंड्रोम ये एक बहुत ही ज़्यादा रेयर कंडीशन है और इसका कोई भी इलाज नहीं है और ये सबसे बुरी बीमारी है जिसने मेरा सपना तोड़ दिया। क्या इसलिए जब ये लड़का उन्हीं जूतों में था जैसे मैं दिखाई दे रही थी और सिमिलैरिटी की फीलिंग रखने के बजाय मुझे लगा कि मेरे अंदर नफरत उमड़ रही है। अगर मैं हमेशा यही सोचती रही तब भी सच तो यही है कि मैं एक महान जादूगर बनने का अपना सपना पूरा नहीं कर सकती। और फिर साथ ही वो यहाँ पर अपने एक फ्लैशबैक में चली जाती है जहाँ पर वो एक बंदे से कह रही होती है लेकिन नहीं, मैं अभी भी कंटिन्यू करूँगी। और साथ ही वो चलाते हुए कहती है चाहे कितना भी टाइम क्यों ना लग जाए मैं इसके ऊपर बार बार काम करती रहूँगी। वो बंदा कह रहा होता है आखिर तुम कब तक बच्चों की तरह ऐड करने वाले हो यार, तुम्हें पता होना चाहिए कि कब गिव अप करना है और कब आगे बढ़ना है। दिखाया जाता है ये याद करने के बाद जो एडले है वो वहीं पर रोते हुए बैठ जाती है और कह रही होती है अब मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, मैं वाकई में बहुत ही ज़्यादा पथेटिक हूँ। तभी वो यू उसे कहता है मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा मैजिक का यूज़ करने में, लेकिन मुझे भी तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़ेगी। तो तभी एडले चिल्लाते हुए कहती है क्या तुमने मेरी बात सुनी नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं कितना भी ट्राई कर लूँ, यहाँ तक कि बिगनर मैजिक भी मेरे लिए करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है और तुम जैसा कोई जिसके पास माना तक नहीं है वो मेरी हेल्प कैसे कर सकता है। तभी यू उसे उंगली दिखाते हुए कहता है एक हफ्ता, एक हफ्ते बाद मैं तुमको दिखाऊंगा कि मैं भी जादू का यूज़ कर सकता हूँ। एडले कहती है क्या एक हफ्ता मजाक करना बंद करो, पहले तुम शुरुआती जादू तो सीख लो फिर बात करेंगे। लेन कहता है अच्छा ऐसा क्या, तो फिर चलो शर्त लगाते हैं। और फिर दिखाया जाता है यू ये सारी बात जाकर सोयुल को बता देता है। सोयुल कह रही होती है कि तुमने उससे बोल दिया कि तुम एक हफ्ते के अंदर मैजिक सीखोगे, और साथ ही वो अपना सर पकड़ लेती है। कह रही होती है आगे तुमने कौन से कॉन्फिडेंस के साथ उसे ये बात कह दी यार। यू बोलता है ये बात मैं भी जानता हूँ, लेकिन वहाँ पर मेरे पास और कोई चॉइस नहीं थी यार, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो वो मेरे को बहुत ज़्यादा कम आंकती। और साथ ही वो कह रहा होता है उसे तुमने अभी तक उसकी पर्सनैलिटी देखी कहाँ है। सोयुल सोच रही होती है वैसे देखा जाए तो ये डेफिनेटली पूरी तरह से गलत भी नहीं है, उसका अटेंशन अपनी तरफ खींचने के लिए कुछ तो करना ही था और उसका इंटरेस्ट मैजिक में है। और इसने उससे कह दिया है कि मैं एक हफ्ते के अंदर मैजिक सीखूंगा। यू उससे कह रहा होता है क्या मेरे बारे में कोई भी ऐसी फिलॉसफी नहीं है क्या जिसके जिसके हिसाब से मैं एक हफ्ते के अंदर मैजिक सीख सकता हूँ। सोयुल सोच रही होती है मैजिक रिलेटेड एबिलिटीज़ गॉड के शो पर नहीं बिकती, माना को प्राप्त करने और उसका इस्तेमाल सीखने के लिए काफ़ी लंबे टाइम की ज़रूरत होती है। यहाँ तक कि मेरी पिछली लाइफ में भी मुझे जादू का यूज़ करने में तीन महीने लग गए थे। और ऑफ कोर्स अगर हमें एक हिडन पार्ट टाइम जॉब मिल जाती है तो ये स्टोरी बिल्कुल डिफरेंट होगी। दो महीने के अंदर फॉरगेटेड मैजिकल गॉड कार्लोस यहाँ पर अपेयर होगा और सिटी को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देगा। और फिर गॉड ऑफ मैजिक वर्मोथ अर्जेंटली एक पार्ट टाइम जॉब को पुट करेगा हेल्प मांगने के लिए। और रिवॉर्ड के तौर पर अपन को उससे एक मैजिकल एबिलिटी मिल सकती है। ये याद करने के बाद सोयल यू से कहती है, वैसे मैजिक सीखने का कोई रास्ता तो नहीं है, लेकिन एक मैजिक स्किल एक्वायर की जा सकती है। यू फटाक से कहते हैं, आखिर कैसे, आखिर मैं कैसे एक मैजिकल स्किल को एक्वायर कर सकता हूँ? वो सोच रही होती है, अगर मैंने इसको बहुत ज़्यादा बता दिया तो ये इसकी ग्रोथ के ऊपर इफेक्ट कर सकता है, इसलिए मैं इसको स्लोली स्लोली बताऊंगी। और साथ ही वो उसको बता देती है कि दो महीने के अंदर यहाँ पर एक गेट एक्सप्लोइड होगा और उसके अंदर से फॉरगेटेड गॉड कार्लोस बाहर आएगा और इस सिटी में तबाही मचाएगा। और जब ये होगा तो वर्थ मोथ एक पार्ट टाइम जॉब को पोस्ट कर देगा और तुमको वो पार्ट टाइम जॉब करना होगा, इसलिए एडले से जाकर बोल दो कि वो दो महीने इंतज़ार करे, यही सबसे ज़्यादा बेस्ट सोल्यूशन है। यू कुछ सोचने लगता है और फिर साथ ही वो सोयुल से कहता है, क्या सचमुच इसकी कोई ज़रूरत भी है? मुझे लगता है कि ये तुरंत काम करेगा। सोयुल बोलती है, आखिर तुम ऐसे कैसे कंक्लूजन तक पहुंच सकते हो? यू कहता है, तुम चिंता मत करो, मैंने सब कुछ सोच लिया है, मेरे पास एक प्लान है। तुमने कहा ना इन दोनों वर्थ मोथ एक पार्ट टाइम जॉब डालेगा अगर उसे ऐसा लगा कि सिटी खतरे में है। सोयल बोलती है तो यू कहता है, इसलिए आप लोग इस तरह से ऐड करेंगे जैसे कि आप लोग गेट से निकले हुए मॉन्स्टर है, तो क्या फिर वो इससे एक पार्ट टाइम जॉब ऑफर नहीं कर देगा? यह सुनते से ही सोयुल एकदम हैरान हो जाती है और कह रही होती है व्हाट यू, और फिर साथ ही वो सोचने लगती है यह मैजिक वर्ल्ड बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और पिकी भी। और डमकुन यहाँ पर one thousand eight hundred sixty nine बार आ चुका है और उसने हर बार सेम चीज़ें ही करी है, हालांकि इस बार का डमकुन ये डिफरेंट है। और फिर साथ ही वो खुद को शांत करती है और कहती है, मुझे लगता है कि ये प्लान थोड़ा डिफिकल्ट है, अगर तुमने ज़रा से भी लापरवाही की तो तुम मर भी सकते हो। यू हंसते हुए कहता है, अरे अरे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यार। और फिर साथ ही वो सोहेल की तरफ उंगली करते हुए कहता है, तुम ही सोल्जर होने का नाटक करोगे, मैं नहीं, क्योंकि तुम ही हम सब में से सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। सोयुल फटाक से उसकी उंगली पकड़ के मोड़ देती है, वो दर्द के मारे चिल्लाना शुरू कर देता है ज़ोरों से। और फिर इसके बाद अपन को वर्मोथ टेम्पल का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर आसपास कई सारे जादूगर घाट भटक रहे होते हैं और ये लोग झाड़ियों के पीछे छुपे हुए रहते हैं। यूँ सोच रहा होता है जितना मैंने सोचा था ये लोग तो उससे भी ज़्यादा हैं। और फिर साथ ही वो अपने साथियों से कहता है, ठीक है मैं यहाँ पर छुप चुका हूँ, अब तुम लोग जाओ और सीन को क्रिएट करो। दिखाया जाता है उन लोगों को देखने के बाद जो वाइट क्लाउड है वो यू के ऊपर चिल्लाना शुरू कर देता है, कह रहा होता है तुम तो कह रहे थे कि हम गॉड्स के साथ फाइट करने वाले हैं, तो आगे तुम मेरे को यहाँ पर क्यों ले आए? यू कहता है चुप हो जाओ, और आखिर कौन बोल रहा था कि आप लोग यहाँ पर फाइट करने के लिए आए हैं, तुमको बस यहाँ पर ऐड करनी है, और ये बात मैंने तुमसे पहले कही थी ना। व्हाइट क्लाउड चिल्लाते हुए कहता है हाँ सेम ही बात है, क्या तुम मुझसे मरना चाहते हो? तो यू भी आगे से गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है कि तुम फिर से कुके हो रहे हो, तुम बाहर जाकर मरोगे या फिर अभी इसी वक्त मेरे हाथों से। हाँ तो व्हाइट क्लाउड भी घबरा जाता है, कह रहा होता है ठीक है सर मैं जाता हूँ। यू कहता है जरा संभल कर, उनके हाथों से पकड़े मत जाना। तो व्हाइट क्लाउड निकल कर उनके सामने आ जाता है, तो वो सारे गार्ड भी अलर्ट हो जाते हैं और उसकी तरफ खड़े करते हुए कहते हैं आखिर कौन है वहाँ पर, क्या तुम यहाँ पर अटैक करने के लिए आ रहे हो? व्हाइट क्लाउड कह रहा होता है वो कितना ज़्यादा बोसी है, उसने मेरे को अपना प्रीस्ट नहीं बल्कि गुलाम बना के रखा हुआ है। और वो बंदे चिल्लाते हुए कहते हैं रुक जाओ, अगर तुमने एक और कदम आगे बढ़ाया तो हम तुम्हारे ऊपर अटैक कर देंगे, मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ, एक और कदम और हम तुम्हारे ऊपर अटैक कर देंगे। लेकिन जो व्हाइट क्लाउड है वो नहीं रुकता, वो सामने की तरफ बढ़ रहा होता है और काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है, कह रहा होता है वो दोनों मेरे को बहुत ही ज़्यादा कम आंकते हैं, और एक और एक और कदम वो आगे बढ़ा देता है तो वो बंदे भी फायर स्टॉर्म नाम का एक फायर अटैक उसकी तरफ कर देती है। व्हाइट क्लाउड कहता है तुम बस देखो यू डमकुन सो जो यूल, और वो फटाक से तलवार चलाते हुए उसके फायर को ही काट डालता है और चलाते हुए कहता है मैं ग्रेट वाइट क्लाउड हूँ, एक बार जब मैं मार्शल आर्ट को मास्टर कर लूँगा तो मैं ये चीज़ ज़रूर मेक श्योर करूँगा कि तुम दोनों मेरे सामने झुको। और फिर वो फुल स्पीड में आगे बढ़ता है और चलाते हुए कह रहा होता है यू डमकुन सो जो यूल, तुम दोनों मेरे हाथों से मरोगे। और फिर वो उन दोनों का गुस्सा उन सब के ऊपर उतारने लगता है, कंटिन्यू गार्ड्स को मार रहा होता है। और यहाँ यू के सामने विंडो ओपन हो रही होती है कि तुम्हारे प्रीस्ट ने फायर स्लैश को एक्वायर कर लिया है, उसने फायर रिटेंशन को समझने स्टार्ट कर दिया है, ही लर्न फायर स्लैशर। ये देखकर यू काफ़ी हैरान हो रहा होता है और सोच रहा होता है उसके अंदर तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा भरा हुआ है। और ज़रा इसके बारे में सोचो, उसने यहाँ पर एक न्यू स्किल को क्रिएट कर लिया, वो तो डेफिनेटली एक जीनियस है। चलो ठीक है, मैं भी इसमें ज़रा थोड़ा फिनिशिंग टच दे देता हूँ। और वो यहाँ पर अपने स्किल का यूज़ करता है हाउलिंग, और यहाँ पर सनबुल्स को समन कर लेता है और चलाते हुए कहता है गाइस उनको जान से मत मारना, बस थोड़ा बहुत खेलना उनके साथ। तो वो सनबुल्स भी फटाक से आगे बढ़ते हैं उन गार्ड्स की तरफ। सनबुल्स को देखकर वो गार्ड्स काफ़ी ज़्यादा चौंक जाते हैं और चिल्लाते हुए कहता है अरे टेम्पल्स के अंदर मॉन्स्टर आ रहे हैं, जल्दी से बैरियर बनाओ। और वो बैरियर बना के उसको रोकने लगते हैं उन सनबुल्स को और चिल्लाते हुए कह रहे होते हैं हम इनमें से एक को भी टेम्पल के अंदर नहीं जाने दे सकते, जल्दी से बैकअप को कॉल करो। कि तभी उनके पीछे सोयुल आ जाती है और वो दोनों गार्ड्स के पीछे से मारकर बेहोश कर देती है और आगे जाकर बाकी गार्ड्स के साथ भी ऐसे ही करती है और बोल रही होती है जितना मैंने सोचा था ये उससे जल्दी हो गया। वाइट क्लाउड कहता है मैं थोड़ा बहुत चिंता कर रहा था क्योंकि तुम लोग कह रहे थे कि आप लोग गॉड से जाकर लड़ने वाले हैं, लेकिन ये क्या, ये तो ऑलरेडी फिनिश हो गया। और फिर साथ ही वो एक गार्ड को मारते हुए कह रहा होता है अरे ये गार्ड तो बहुत ज़्यादा वीक निकले यार, इतने में बेहोश हो गए। और यू डमकुन दूर से झाड़ू में बैठा देख रहा होता है और कह रहा होता है हमने इतना सब कुछ कर दिया, अब तो उससे अपेयर हो जाना चाहिए यार, आखिर वर्मोथ यहाँ पर कब आएगा। और हम उसके पीछे एक बंदे को देख पाते हैं और वो यू को आवाज़ देते हुए कहता है हे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। यू घबराते हुए पीछे की तरफ देखता है और सोचता है डैम इट, ये यहाँ से आ गया। और वो उससे पूछने लगता है आखिर तुम हो कौन। और वो बंदा कहता है पहले मैंने तुमसे पूछा था तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। यू खुद को शांत करते हुए कहता है शांत हो जाओ, अगर वो मुझको मारना चाहता तो मैं कब का ऑलरेडी मर चुका होता, शायद वो पहले यहाँ के सारी सिचुएशन के बारे में जानना चाहता है। यो उसे कहता है यहाँ पर कुछ लोग थे जो कि टेम्पल के ऊपर अटैक कर रहे थे और मैं तो बस झाँक के देख रहा था कि आखिर वो कौन पागल लोग हैं जो ऐसा कर रहे हैं। और यहाँ पर कुछ ऐसा हो रहा था और अपन दोनों ही गॉड्स हैं, तो क्या तुमको नहीं लगता कि मुझे भी इसमें दिलचस्पी होगी। वर्थमोथ कहता है तुम तो मुझे काफ़ी कम आंक रहे हो। और वो फटाक से यू को चेयर से पकड़कर उठा लेता है और कह रहा होता है हाँ अभी यहाँ पर दिन दहाड़े टेम्पल के ऊपर अटैक हुआ, लेकिन तुमको क्या लगता है कि अपन दोनों बिल्कुल सेम लेवल पर हैं? हाँ यू घबरा जाता है, कह रहा होता है नहीं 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 मेरा कहने का मतलब वो नहीं था। वर्थमोथ उसको घूर के देख रहा होता है, यू के पसीने छूटना शुरू हो जाते हैं और फिर वो अचानक से उसको छोड़ देता है और उसके कंधे के ऊपर हाथ रखते हुए कहता है तुम्हारे कपड़े गंदे हो गए, खड़े हो जाओ अच्छे से।
यू कहता है ठीक है। और वरमोथ कहता है मेरी लैंग्वेज थोड़ी सी रूड थी और मैंने तुम्हारी डिसरिस्पेक्ट भी करी, इसके लिए मैं तुमसे माफ़ी चाहता हूँ। यू कहता है नहीं नहीं इट्स फाइन. वरमोथ कहता है मैं तो बस ये चेक कर रहा था कि क्या तुम सच कह रहे हो और मुझे तुमसे कोई भी शत्रुता महसूस नहीं हुई। तुम एक गॉड हो जिसका मेरे साथ किसी भी तरह का कोई भी संबंध नहीं है। यू कह रहा होता है हाँ, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है कि मैं दिन दहाड़े टेंपल के ऊपर अटैक करूँ। सो यूल वरमोथ को देख लेती है। जो वरमोथ है ना वो यू के साथ बातें करने में लगा हुआ रहता है, वो उससे माफ़ी मांग रहा होता है, पहले उसने रूड बिहेव करा है इसके लिए। तो यू कह रहा होता है अरे कोई बात नहीं इट्स फाइन. और फिर वो सोयुल की तरफ देखता है और कह रहा होता है तो क्या ये वो स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर्स हैं जो कि उस गेट से अपेयर हुए हैं। यू सिर हिलाकर सोयुल को इशारा देता है, वो भी समझ जाती है। वाइट क्लाउड कह रहा होता है वो कटोरा कट, क्या वो थोड़ा खतरनाक नहीं दिख रहा है। सोयुल उसको कूलर से पकड़ती है और कह रही होती है तैयार हो जाओ, वो लोग जंप करने वाले हैं। और फिर वो फटाक से बहुत ऊंचा जंप मार के हवा में चली जाती है और तारा बन जाती है। और वरमोथ कहता है हो माए, वो लोग तो चले गए और इतनी स्पीड का पीछा करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। यू सोच रहा होता है ऐसा लगता नहीं कि ये उनके पीछे जाने वाला है, फिर भी मेरे को अपने गार्ड गार्ड को बिल्कुल भी डाउन नहीं करना चाहिए। उसने अपने पीछे एक विंडो खोल कर रख ली होती है जिसमें लिखा हुआ रहता है moving dimension subject white cloud और सोजो यूल, मतलब कि जो यू है उसने पहले से तैयारी करके रखी है। जैसे ही उसको ऐसा महसूस होगा कि ये बंदा उनका पीछा करने वाला है, वो फटाक से यहाँ पर एक बटन को दबाएगा और वो दोनों साउथ कोरिया में पहुँच जाएंगे इस डायमेंशन से निकलकर। और फिर हमें बताया जाता है कि कुछ रीज़न थे जिसकी वजह से जो सोयुल है वो ली के प्लान को मानने के लिए तैयार हो गई थी। और उनमें से एक सबसे बड़ा रीज़न वरमोथ की पर्सनैलिटी है। उसे फाइटिंग बिल्कुल भी नहीं पसंद, उसे बस मैजिक में और स्पिरिट्स को स्टडी करने में इंटरेस्ट है। वरमोथ यू से पूछता है आखिर तुम कहाँ से हो। यू बोल देता है मैं साउथ कोरिया से हूँ। वो कहता है क्या साउथ कोरिया, मैंने तो कभी भी इस तरह के डायमेंशन के बारे में नहीं सुना। और वैसे यहाँ पर पहले एक और गॉड आया था और उसने कहा था कि वो अमेरिका से आया है, वो पहले भी यहाँ पर आया था और मुझे नहीं पता आ, क्या वो भी तुम्हारे ही सेम डायमेंशन से है। यू ये सुनते से ही हैरान हो जाता है और मनी मन कह रहा होता है क्या अमेरिका, अमेरिका में भी कोई ऐसा बंदा है जिसके पास सिस्टम विंडो है, बिल्कुल सोचो यूल और मेरी तरह। वरमोथ कहता है दूसरी दुनिया के गॉड, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी के स्टोरी आप लोग नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।